Hello friends, welcome to my YouTube channel the pet vision. This is Sahil Malik, your host and your vet. तो गाइस आज की जो वीडियो है ना, बहुत ही एक अच्छा एक टॉपिक है। ये गाइस किसी dogs के लिए नहीं है, किसी की केयर नहीं है, किसी का कोई भी होम रेमेडी नहीं है। आज हम बात करने वाले हैं गाइस दो सिर वाले कुत्ते। तो गाइस आपने सोचा भी नहीं होगा कि ये एक्सपेरिमेंट कब हुआ, किसने किया। आज की वीडियो में हम आपको कंप्लीटली बताने वाले हैं कि ये एक्सपेरिमेंट कौन से ऐसे वो महान एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने परफॉर्म किया और वो सक्सेस हुआ या नहीं हुआ। बहुत ही इंटरेस्टिंग एक वीडियो है, आपको ज़रूर देखनी चाहिए। तो गाइस आज की जो वीडियो का जो हमारा मेन जो टाइटल है two headed dogs. तो गाइस एक डॉक्टर हुआ करते थे और वो जो डॉक्टर थे वो रूस के थे। इनको हम गाइस ट्रांसप्लांटेशन के डॉक्टर बोलते थे और साथ में ही हम इनको हार्ट ट्रांसप्लांटेशन डॉक्टर या लंग्स ट्रांसप्लांटेशन डॉक्टर या two headed dogs heart head transplantation doctor भी हम इनको बोल सकते हैं। तो गाइस इन्होंने कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए थे, जिस एक्सपेरिमेंट्स के अंदर इन्होंने वो परफॉर्म किया था एक एक्सपेरिमेंट जिसके बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। तो गाइस वो वो जो महान जो डॉक्टर थे उनका नाम क्या था? तो गाइस वो उनका नाम था डॉक्टर व्लादिमीर। तो जो डॉक्टर जो व्लादिमीर थे एक साइंटिस्ट थे, पेशे से एक डॉक्टर भी थे, वो साइंटिस्ट भी थे। उनका काम सर्जरी करना था, ट्रांसप्लांटेशन उनका मेन एक काम था। तो गाइस उन्होंने 1940 और 1950 के अंदर बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स किए। उन्होंने अपनी लाइफ के अंदर बहुत सारी ऐसी चीज़ें करने की कोशिश की जो पूरी दुनिया में किसी ने नहीं की। तो गाइस वो बहुत सारे एक्सपेरिमेंट्स करते रहते थे। तो उन्होंने गाइस की सोचा 1950 के अंदर उन्होंने एक्सपेरिमेंट करने के बारे में सोचा। तो गाइस 1950 में जब उन्होंने two headed dogs के बारे में सोचा, लेकिन वो जो एक्सपेरिमेंट उन्होंने परफॉर्म किया 1954 के अंदर परफॉर्म किया। तो गाइस अब माइंड के अंदर क्वेश्चन आ रहा होगा कि यार ये dog के अंदर यार दूसरा dog ऐड कर दिया, जैसा कि स्क्रीन पे नजर आ रहा है ये फोटोग्राफ में कितना मतलब मुश्किल होगा, कितना घंटे ऐसे टाइमिंग चली हुई होगी। तो गाइस आज मैं आपको क्लियरली बताने वाला हूं कि ये एक्सपेरिमेंट, ये सर्जरी, ये ट्रांसप्लांटेशन क्या थी और कैसे परफॉर्म हुई होगी। बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो है, I think आप देख रहे होंगे। तो गाइस अगर हम सोचते हैं कि ये जो सर्जरी हुई है ये कितने घंटे तक चली होगी और कौन सा ऐसा dog ब्रीड था, तो गाइस आज मैं आपको क्लियर बता देता हूँ। जेएसडी dog यानी जर्मन शेफर्ड dog था। जर्मन शेफर्ड dog के अंदर दो महीने का जो पपी ही होता है, हम उसको पपी के अंदर इंक्लूड करते हैं, उसका हेड यानी बॉडी का हाफ पोर्शन वहां पे अटैच किया गया, जैसा कि स्क्रीन पे नजर आ रहा होगा। और गाइस स्पेशली ये इस बात उन्होंने जरूर ध्यान रखी कि स्टमक के पार्ट को अलग रखा, यानी जो dog का जो स्टमक का पार्ट है और जो, जो दूसरे वाला जो dog है जो उसके अंदर ट्रांसप्लांट किया था, दोनों अलग-अलग रहे, यानी उनको एक बाद में कॉमन कर दिया गया, लेकिन एक वास्कुलर सिस्टम, एक पाइप सिस्टम सेम था, जिससे उनके खान-पान की गतिविधियां जो होती हैं, जो उनके निगलने की, पानी पीने की जो प्रक्रिया होती है वो नॉर्मल तरीके से चलती रही। तो गाइस थोड़ी सी साउंड आ रही होगी, माफ़ करना, मेरा पेट मेरे रूम में ही घूम रहा है।
तो गाइस उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ। तो गाइस ये जो ऑपरेशन चला बाय स्ट्रिंग्स के थ्रू उनको अटैच कर दिया गया, यानी जिस जहाँ से वो खाना खाते तो दोनों का खान पान अच्छा रहा। तो गाइस जो फर्स्ट एक्सपेरिमेंट हुआ था उसके चलते वो जो dog है सिर्फ चार दिन तक सर्वाइव कर पाया। और गाइस आप इमेजिन नहीं कर सकते, वो जो ऑपरेशन है तीन से साढ़े तीन घंटे तक का चला और वो एक सक्सेसफुल ऑपरेशन था। एनिमल आपका लाइव रहा, लेकिन चार दिन बाद ही डेथ होगी। तो गाइस बहुत ही एक क्रिएटिविटी ही है, हमें पता होना चाहिए। अगर आप एक dog लवर हो, dog ओनर हो, आपको नॉलेज होनी चाहिए इस बारे में। तो गाइस उन्होंने एक्सपेरिमेंट किया, चार दिन तक ये चला, चार दिन तक वो जो जीवित रहे, बट गाइस एंड में उनकी डेथ हो गई। उसके लिए बहुत ही ज़्यादा लोगों ने उनको काफ़ी ज़्यादा नकारा, कईयों ने सराहना भी दी, because scientist का तो काम यही होता है ना, अगर एक्सपेरिमेंट्स नहीं करेंगे साइंटिस्ट तो उनको पता कैसे चलेगा कि लाइफ में ये भी हो सकता है, सर्जिकल प्रोसीजर हम ये भी कर सकते हैं। तो गाइस उन्होंने एक दोबारा से एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया 1958 के अंदर। अब गाइस जो उन्होंने 1958 के अंदर इस एक्सपेरिमेंट को दोबारा किया और वो जो गाइस जो dog है उनतीस दिन तक लाइव रहे। बहुत ही इंपॉर्टेंट एक पॉइंट है, 29 डेज तक, उनतीस दिन तक लाइव रहे हैं two headed dogs. तो गाइस ये एक क्रिएटिविटी तो है, अगर हमें क्रिएटिविटी के बारे में अगर कहीं से पता चल जाए तो गाइस वो वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग हो ही जाती है, because creativity में आपका इंटरेस्ट मुझे लगता है, because मेरा खुद का भी इंटरेस्ट है। और वो एक सर्जिकल प्रोसीजर उन्होंने परफॉर्म किया ट्रांसप्लांटेशन का, तो ये तो बहुत बड़ी बात है यार कि two headed dogs उन्होंने कैसे बना दिए यार। तो गाइस वो सर्जन है, वो एक्सपेरिमेंट्स करते रहते थे, तो उन्होंने एक्सपेरिमेंट्स किए अपनी स्टडी के दौरान, उन्होंने बहुत सारा सोचा। तो गाइस अब स्पेशली मैं जब उन्होंने दूसरी बार जो एक्सपेरिमेंट किया तो dog 29 डेज तक जीवित रहा, ऑपरेशन भी अप्रोक्स इतने दिन ही दिन चला। लेकिन गाइस 1988 के अंदर उनके जो एक्सपेरिमेंट जो उन्होंने किया था, जो एक मॉडल एक तैयार किया था सेपरेट, जैसा कि नज़र में आ रहा होगा आपको स्क्रीन के ऊपर, वो गाइस एक म्यूजियम के अंदर रख दिया गया। देखिए गाइस वो जो डॉक्टर हैं जो आ, मैंने आपको बताया, जो व्लादिमीर हैं, जो डॉक्टर हैं, इन्होंने अपनी लाइफ के अंदर 1950 से 1960 तक बहुत सारे एक्सपेरिमेंट किए। उस एक्सपेरिमेंट के चलते दुनिया के अंदर ये इतने ज़्यादा फेमस हो गए कि जानने लगे, इन्होंने प्रूफ कर दिया कि हार्ट ट्रांसफ़र, लंग ट्रांसप्लांटेशन और two headed dogs experiment करना बहुत ही ज़्यादा सिंपल है, और उन्होंने करके दिखाया और पूरी दुनिया भर उन्होंने दुनिया भर इसी बात से जानती है कि two headed dogs का निर्माण किया। आप गाइस गूगल पे सर्च करोगे ना, आपको बहुत सारी बातें उनके बारे में मिल जाएंगी। अगर आप इंटरेस्टेड हो उन डॉक्टर साहब के बारे में जानना चाहते हो तो आप जान सकते हो। तो गाइस आज की जो वीडियो है ना, थोड़ी एक हटके एक टॉपिक था। हमारे चैनल का मेन मोटिव यही है कि हम आपके dog की केयर के बारे में टिप्स बताएं, उनकी home remedies बताएं, उनकी एक प्रिवेंशन बताएं कि आप किसी भी बीमारी से आपके dog को कैसे बचा सकते हो। लेकिन गाइज आज का जो टॉपिक है हमने सिलेक्ट इसलिए किया because guys बहुत दिन हो गए थे, बहुत ही ज़्यादा चीज़ें इतनी ज़्यादा सीरियस चल रही थी। आज हमने ट्राई किया है कि आपको एक नया टॉपिक बताएं। तो गाइज नया टॉपिक ये था, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना आपको कैसा लगा।
तो गाइस जैसा कि थंबनेल और टाइटल में आपने देखा two headed dogs, और उस टाइटल और थंबनेल के ज़रिए ही आप हमारे वीडियो के अंदर आए। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। और गाइस हमारे चैनल को आप शेयर ज़रूर करें ताकि सबकी हेल्प हो सके, सबको पता चले जो डॉग ओनर होते हैं। और गाइस स्पेशली हमारा चैनल हेल्प करता है जो न्यू ओनर्स होते हैं, बिकॉज गाइस न्यू ओनर होते हैं बहुत सारी गलतियाँ करते हैं पेट को पालने में। तो गाइस वो गलतियाँ एटलीस्ट ना करें, आपका डॉग बीमार बिल्कुल नहीं होगा। तो गाइस आज की वीडियो आपको कैसी लगी है, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।